वीडियो में आज बात करेंगे मिश्टान फूट्स लिमिटेड कमनी के राइट इसु आज से दो अप्रेल से ओपन हो गया और देखेंगे राइट इसु बदलोत कमनी के सेयर प्राइस में जबरदस तेजी देखने को मिलने लगा है इस तेजी के और कमनी के कामधाम फंडमे आज सेयर्स मिलने थे जितने भी सेयर्स वह आपके डिमेट अकाउंट में आज से दिखने लगे होंगे जो मतलब इसके लिए इसके लिए इस वाता है तो कमनी उसके लिए कुछ रखती है उस रेशियो के हिसाब से दिए आप इलिजीबल है तब ही आपको एक्ट्रा सेयर् आप इस आरी सेयर्स को बेच दिएगा बेचने का जो डेट है वह मैं डेट भी बता दूगा नहीं बचेंगे ना तो यह जो आरी सेयर्स जो एक्षा सेयर्स आपको मिले हैं या जो आप बाई करेंगे वो फिर एक तैयस समय बाद आपको डिमेट अकाउंट से गाइब हो ज बता है तमाम चीज़ों को इस वीडियों में असना मताने वाला हूं चलिए शुरू से शुरू करते हैं अब देखिए यहां फ्रमने में इस्टान फूर्स लिमिटेट के राइट इसू का मतलब यह होता है जब दिक किसी कंपनी को पैसों की जुरूरत परती है तो कंपनी क पास बहुत बड़ा ड्रप नहीं है कंपनी को कोई करजा नहीं चुकाना है तो कंपनी जो राइट इस वीडियों को पैसा जुटाती है इसका युज कमपनी पहले इनके पास आती है इसको एक्षा सेर्स कमनी आपको देती है इसमें आपको अप्लाई करना पड़ता है और इसमें अप्लाई करने से पैदा यह होता है कि आपका जो अवेज़ प्राइस जो आपने पहले से महांने दामों को बाइक कर रखा है वो इसका average price आपको कम हो जाता है कि राइट इसू के जो सेर्स में अप्लाई करते हैं तो इसका price market price से कम पर आपको मतलब ये सेर्स में अप्लाई करना होता है अभी मार्केट में मिस्टानफूर्स का price सेल राइब 20 रुपए और जो कमनी आपको जो आरी सेर्स आपको दी है इसके जब अप्लाई करेंगे तो आपको सिर्फ के लिए करना होगा 15 रुपए यानि कि market price से कम price पर आप आरी सेर्स में अप्लाई करेंगे इससे क्या होगा कि आपका average price अप्लाई करने कि यह सब बेनिफिट है अब ध्यान से समझेए यह जो मिस्टानफूर्स का राइट इससे ओपन हो रहा है यह आज से दो अप्रेस ओपन हो रहा है और 16 अप्रेस तक इसका last date यानकि 16 प्रेस के पहले तक आपको इसमें अप्लाई करना होगा किसे अप्लाई सेर्स पर अप्लाई करना जाएंगे तो अलग से राइट इससू का मिस्टानफूर्स का सेर्स मिलेगा पंदरी रुपय में आप इसको बाई कर सकते हैं और देखे इसकी जो लिष्टिंग होगी राइट इससू का जो जब बाद में इसका अलॉट्वेंट होगा तो क्योंक पी मतलब अजीब तरीके से रेश्यो रखा गया ऐसे नहीं रखना चाहिए था तो सब्लक्ता है किसी बेक्ति के पास 30 सेर्स पर नहीं हो 10 सेर्स तो वो फिर राइट इससूं अप्लाई नहीं कर पाएगा हलाकि ही रेश्यो बहुत गलत तरीके से लाएगए इसको थोड़ा साइस रखना चाहिए था अब देखे इसमें आ जो बाई करने का लास्ट डेट था यानि की रिकॉर्ड डेट को रखा गया था बीस मार्च को रखा गया थे जिसके पास बीस मार्च के पहले जिन लोगों ने इस कमनी में इंवेस्टमेंट किया था वही बेगती प्राइब करने के लिए द्धान से समझ लिएगा 20 मार्च के पहले तक जिन लोगों ने इस सेर्व किया होंगे सिर्फ वही और वही अभी इस राइट इससु में अपलाई कर सकते हैं क्रेडिट ओफ राइट इंटाइटलमेंट सेर्स का अभी कोई डेट नहीं है हाला कि इसमें दो साथा का टाइम लग जाता है जब आप पॉपलाई करते हैं तब से लेके और इसमें देखेंगे तो रिनन्स येशन ओफ राइट इंटाइटलमेंट्स का जो टाइम है 16 अप्र सेर्स आपको मिले हैं यादि आप नहीं अप्लाई करना चाहते हैं तो उसको 13 अप्राइल तक बेज दीजिएगा 13 से 14 अप्राइल तक उसको करते रिनन्स येशन ओफ राइट इंटाइकलमेंट्स नहीं बेचेंगे तो जो एक्ट्रा आरी सेर्स आपको मिले हैं वह आपके डिमेट अकाउंट से 13 अप्राइल के बाद हो सकता है नहीं दीखे गायव हो जाए तो फिर आप क्या होगा कि दून तरीके से आपको नुक्सान हो जाएगा तो आप अप्लाई भी नहीं कर पाएंगे जिससे आपके आरी अवरेज प्राइस कम नहीं होगा और दूसरा जो डिमेट अकाउंट में सेर्स विएट हो जाएगा 26 अप्राइल तक लिश्टिंग हो जाएगा साथ मैं थोड़ा समय लगते है लेंदी प्रोसेस होता है लेकिन लास्ट गेट है आप जरूर आप्लाई कर लिजेगा अप्लाई करने के लिए आपको सिंपल आपको आस्बाग का डिटेस्ट खुल जाएगा और वहाँ पर जाकर आप इसमें अपलाई कर लिजेगा सिंपल यूट्यूब पर वीडियो देख लिए कैसे अपलाई करते समझ में आ जाएगा और बाकी आप वो कुछ सवाल रह गया है कुछ छूट गया है कमेंट में जुरूर पूछेगा मैं सारे बेक्टी के कमेंट के रिपलाई जैता हूँ इंस्टाग्राम पर भी जुरूर कर बात ही कर सकते हैं टेली ग्राम जोइन कर सकते हैं मिल्देन एगले वेडियोमें तत्तिकले दन्य वाद सुप्रिया